नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने अप्यस करू चैनल में दोस्तों, आज हम Excel में सीखने वाले ये पाई फंक्शन कैसे अप्लाई करते हैं दोस्तो इन एक्सेल, एक्सेल में ये पाय का उप्योग एक वरत्त के शेत्रपल और परिदी को खोजने के लिए किया जाता है दोस्तों लेकिन पाय का उप्योग जैसे की बिल्लिंग एन कंस्ट्रक्शन, कॉटन, कॉंटम भवति की, कम्मिनिकेशन मतलब संचार, संगित, सिधान, चिकित साब प्रक्रिया, हवाई यादरा और अंतरिक्ष डान के लिए जो भी कैलिकुलिशन होते है दोस्तों उसमें ये पाय फंक इस फंक्शन में दोस्तों इसमें और्गुमेंट्स नहीं है दोस्तों सिंप्ली इसका सेंटेक्स है is equal to pi open bracket और close bracket इसके अंदर कोई भी आर्गुमेंट्स नहीं है दोस्तों जैसे आप ये फंक्शन को अप्लाइ करेंगे आपको answer मिलेगा ये वारा दोस्तों देखें मैं यहाँ पर अप्लाइ करता हूँ is equal to pi open bracket and close bracket पस इसे इंटर कीजिए तो दोस्तों ये जो answer है 3.141592654 ये इसका default answer है दोस्तों और ये correct answer आता है पाइ की value है दोस्तों जैसे की पाइ की value हमें मालूम है 3.14 लेकिन Excel देखो दोस्तों point के बाउत कम से कम 15 digit Excel ने दिये दोस्तों ये देखें अब यहाँ से caliprator करेंगे कम से कम 15 digit है दोस्तों ये circle है दोस्तों ये circle का diameter है और ये radius ठीके दोस्तों अब इसी तरीके से हम area of circle को count करेंगे area of circle का function क्या है दोस्तों a is equal to pi r square चले दोस्तों हम इसे start करते हैं और एक छोटी सी बात दोस्तों अभी तक आपने आपके चैनल को subscribe नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज एक बार subscribe कर दीजिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों दोस्तों मेरे पास यहां पर दिखिए radius cm में लिखे हो है 0 1 2 3 4 5 10 radius cm में लिखे हो है दोस्तों अभी हमें diameter चाहिए तो क्या करना पड़ेगा दोस्तों देखिए बहुत ही simple है दोस्तों मैं क्या करता हूं देखिए यह radius का double है यह diameter दोस्तों तो टू इंटू जीरो यह radius को कर दीजिए और एंटर मारी है स्वारे दोस्तों यहां पर मैंने bracket open किया है ना तो मैं इसे bracket को निकाल देता हूं और देखिए दोस्तों यह आया इस circle का diameter दोस्तों अब पाई की value यह बहुत ही simple है दोस्तों यह कैसी calculate हुई देखिए आपको यहां पर करना is equal to pi open bracket और close bracket एंटर देखिए दोस्तों बास इसे आप double click कर दीजे यहां पर आ गई पाई की value यहां पर मैंने decimal points दोस्तों कम कर दिये यहां पर जाके यहां से आप decimal increase or decimal decrease भी कर सकते दोस्तों increase or decrease अब चले दोस्तों हम area of circle निकालेंगे excel में यह calculation कैसे देखिए दोस्तों यहां पर हमने यह जो पाई की value हमें निकलने की जरूरत है दोस्तों देखिए मैं क्या करता हूँ पहले तो linear आपको पाई की value इसके बाद इंटू करना है यह radius और एक बाद इसे इंटू कर दीजिए enter यह आ गया है दोस्तों area of circle देखिए दोस्तों मतलब आप area of circle और और diameter आप excel में भी यूज कर सकते है दोस्तों बहुत ही simple तरीका है दोस्तों यहां पर मैंने function का नाम मतलब इस area of circle का यहां पर function लिखा है दोस्तों pi r square इसे हमने excel में solve किया है दोस्तों ठीके चलिए दोस्तों हम देखिए अगर हमारे पास diameter circle का diameter अगर हमें निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे दोस्तों बहुत ही simple है दोस्तों चलिए दोस्तों हम यह function solve करते है देखिए c is equal to pi into r diameter of circle इसे कैसे calculate करते है दोस्तों बहुत ही simple है दोस्तों चलिए में क्या करता है देखिए इसे निकाल दीजिए हमारे पास pi की value sorry is equal to pi बराबर open bracket close bracket into r radius ही यहाँ पर और enter कीजिए दोस्तों इसे drag कर दीजिए देखिए दोस्तों यह value आ गई diameter of circle कैसे निकाला दोस्तों इसका formula pi into r radius ही यहाँ पर और pi की value है हमने pi into r किया दोस्तों इसी तरीके से हम यहाँ पर भी solve करेंगे दोस्तों यह देखिए दोस्तों diameter is equal to 2 into r चलिए अगर circle in 2 inches तो हमें इसको भी add करना है दोस्तों देखिए मैं क्या करता हूं 2 inches into r radius ही यहाँ पर enter कर दीजिए इसे आप control d कर दीजिए देखिए दोस्तों 2 inch का circle है तो दोस्तों diameter हम इसे easily excel में solve कर सकते हैं और इसका function है d is equal to 2 into r ठीके दोस्तों चलिए हमारे पास और एक example है यह देखिए क्या लिखा है the radius of circle is a 2 cm अगर circle का radius 2 cm है तो diameter कैसे calculate करेंगे और circle को कैसे calculate करेंगे उसके मैंने यहाँ पर functions लिखे दोस्तों यह है हमारा radius इंटू करना है आपको 2 Ctrl D कर दीजे दीके दोस्तों उसके बाद यहाँ पर आपको करना है diameter of circle कैसे calculate करते है दोस्तों c is equal to pi into d चलिए यहाँ पर हम जाएंगे pi open bracket close bracket into d diameter है हमार यहाँ पर bracket close, enter कर दीजे direct और इसे drag कर दीजे नहीं जी किता दीखे दोस्तों इस डायमेटर के थुरू उसने निखाले दोस्तों यह ठीके दोस्तों और last में दीखे दोस्तों what is diameter क्या है अगर हमारे पास है उसका function है दोस्तों circumference का function है pi into d अगर उसका क्षेत्रपल है दोस्तों 15.7 चलिए हम यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर देखें क्षेत्रपल किसे निकालेंगे what is diameter इसका पहली पाइ की value चलिए यहाँ पर pi open bracket close bracket into diameter कहां पर दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर ठीक है दोस्तों देखिए एक बार वापिस इसकी लिए दोस्तों आपको देखिए हमें दिया है c c हमारे पास है 15.7 और pi into d यह कैसे होगा calculation देखिए दोस्तों जो अपना यह है दोस्तों diameter divided by pi क्योंकि हमारे पास 15.17 value है किसे निकालेंगे divided by pi open bracket close bracket देखिए उस तो तो इस तरह के से आप circle का क्षेतरपल, diameter, radius आप इसके calculate कर सकते area of circle calculate कर सकते, pi की value आप find out कर सकते दोस्तों अगर radius change हुआ है तो उसकी calibration कैसे रहेंगे अंदर के diameter मतलब हर एक प्रकार का यहां पर आप pi function के साथ function use कर सकते ठीके दोस्तों यह था pi function दोस्तों आप इसे use कर सकते आपके data के उपर दोस्तों और दोस्तों सब्सक्राइब करना मत भूलिए और आपने यह session सुना है मेरा इसलिए बहुत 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 शुक्र है दोस्तों लाइक और कमेंट करना मत भूलिए दोस्तों धन्यवाद झाल मत बहुत बहुत सुना है